मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक अप्रैल के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है चैत्र का, तिथि कृष्ण पक्ष की चतुर्थी की तिथि है, गुरुवार का दिन है, नक्षत्र है विशाखा, योग है सिद्ध और करण है बालव। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए प्लान्ड वे में काम करने से आज आपकी व्यावसायिक योजनाएं बड़ी सफलता को प्राप्त हो सकती हैं। रोगी व्यक्ति को वस्त्र का दान करना चाहिए। स्वयं आपको अपने लिए महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप जरूर कर लेना चाहिए और बड़े बुजुर्गों की बातों को दिल से मत लगाइए। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्य के साथ आज मनोरंजन के अवसर भी आपको प्राप्त होने वाले हैं। वाणी पर संयम जरूर रखिए। भगवान गणेश की पूजा आराधना करनी चाहिए और कोई नया एग्रीमेंट, नया अनुबंध, नया कॉन्ट्रैक्ट बिजनेस में अभी करने से आपको बचना होगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देना चाहिए। नेत्र विकार की संभावना दिखती है। माता पिता के आशीर्वाद के साथ दिन की शुरुआत करें। सूर्य देवता को अर्घ दें। आदित्य हृदय स्त्रोत का एक पाठ जरूर करें और वाहन चलाते समय आप सावधानी रखिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए गृहोपयोगी वस्तु में वृद्धि और खर्च संभव है। हनुमान जी की पूजा आराधना आपके लिए कल्याणकारी होगी। सोते हुए व्यक्ति को नींद से आपको जगाना नहीं चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन में मधुरता का आप अनुभव करेंगे। जरूरतमंद व्यक्ति को मीठा और नमकीन भोजन कराएं। माता सरस्वती की पूजा आराधना आपको आज जरूर कर लेनी चाहिए और भोजन के बाद आप स्वयं स्नान न करें। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए सुखद यात्रा व सुरुचिपूर्ण भोजन के अवसर आज आपको प्राप्त होने वाले हैं। क्रोध करने से आपको बचना चाहिए। भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना करें। शिवलिंग पर जल समर्पित करेंगे तो आपके क्रोध को नियंत्रण करने में आपको सहायता मिलेगी। लापरवाही से आपको बचना होगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आयात निर्यात करने वाले व्यापारी लोगों के लिए दिन अच्छा दिखता है। देवी दुर्गा की पूजा आराधना करनी चाहिए और बिना स्नान के तिलक धारण करने से आपको बचना होगा। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए कोई प्रिय वस्तु जो खो गई है आज उसके वापस मिलने का योग दिखता है। एक साबुत हल्दी की गांठ आपको जल में प्रवाहित करनी चाहिए और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी होगा। मध्य रात्रि में स्नान करने से आपको आज बचना होगा। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रिय व्यक्ति, पुराने मित्रों के साथ सुखद पलों का आपको आनंद मिलेगा। पक्षियों को चारा देना चाहिए। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करना चाहिए और दक्षिण दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से आपको बचना होगा।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार के साथ मनोरंजन हेतु कुछ खर्च दिखाई देता है। भगवान गणेश की आराधना, गणेश चालीसा का पाठ करना आपके लिए भी कल्याणकारी होगा। नीले रंग के वस्त्रों का प्रयोग करने से आज आपको बचना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए जीवन साथी के साथ संबंध प्रगाढ़ होंगे। व्यस्तता के बाद भी आप परिवार को समय दे पाएंगे। स्नान के जल में फिटकरी डाल करके आपको स्नान करना चाहिए और पश्चिम दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से बचना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी रहेगा। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की। आज के महा उपाय में मैं आपको बताने जा रहा हूं सुंदरकांड की एक ऐसी करिश्माई चौपाई जो आपको किसी भी तरीके की मुसीबत से, कष्ट से, दुख से, परेशानी से मुक्ति दिला सकती है। तुरंत तत्काल प्रभाव से इसका आपको अपने जीवन में लाभ दिखने लगता है। तो आइए जानते हैं क्या है इस चौपाई के जाप का पूरा विधि विधान और कौन सी है ये दिव्य और करिश्माई चौपाई। दैनिक जीवन में हर इंसान कई प्रकार की छोटी बड़ी समस्याओं का सामना करता है। इनमें से कुछ तो पलक झपकते ही सुलझ जाती हैं, किंतु कुछ परेशानियां इतनी विकट होती हैं कि लंबे समय तक ये इतना उलझा देती हैं कि मानसिक अशांति के कारण इंसान चैन से जी नहीं पाता। इनमें पारिवारिक समस्या हो सकती है, आर्थिक, शारीरिक, सामाजिक, व्यवहार के क्षेत्र से जुड़ी हुई किसी भी तरीके की समस्या वो हो सकती है। अगर आप भी किसी इसी तरीके की समस्या में बुरी तरीके से उलझे हैं और चाहते हैं कि जीवन शांति और सुकून भरा हो जाए, तो जीवन को साधने वाले हिंदू धर्म ग्रंथ रामायण के सुंदरकांड में हनुमान जी का स्मरण कराने वाली विशेष चौपाई जो बहुत ही चमत्कारी तौर पर राहत देने वाली मानी जाती है, उसका आपको जाप समय रहते शुरू कर देना चाहिए। तो आज हम लोग जानकारी करने जा रहे हैं सुंदरकांड की एक ऐसी ही चौपाई जो किसी भी समस्या, किसी भी परेशानी के समय अगर कोई व्यक्ति मन ही मन उसका ध्यान करे, उच्चारण करे, जाप करे, तो चमत्कारिक तरीके से आपकी मुश्किलों से यह आपको छुटकारा दिला देती है। करना क्या होता है यह भी समझ लीजिए कि इसका तरीका कैसे है करने का। सुबह स्नान करके स्वच्छ वस्त्र और मानसिक भावों के साथ हनुमान जी को लाल चंदन, सिंदूर, सुगंधित पुष्प समर्पित करके, सुगंधित फूल समर्पित करके, खासतौर पर लाल फूल अगर आप समर्पित करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सुगंधित धूप बत्ती लगा करके लाल आसन पर दक्षिण दिशा की ओर मुख करके आप यथासंभव मूंगे की माला से इस चौपाई का जाप या स्मरण कम से कम 108 बार करें। फिर उसके बाद पूरे दिन भर में चलते, उठते, बैठते, काम करते जब भी ध्यान आ जाए तो आपको इसको दो चार बार बोल देना चाहिए। मन ही मन इसका जाप और ध्यान कर लेना चाहिए। यह मंत्र है, यह चौपाई है, हनुमान अंगद रन गाजे, हाक सुनत रजनीचर भाजे। फिर से सुन लीजिए, हनुमान अंगद रन गाजे, हाक सुनत रजनीचर भांचे।
इस चौपाई के अर्थों में छुपा संदेश यह है कि राम रावण युद्ध में हनुमान और अंगद रूपी सद्गुणी शक्तियों के भय और आक्रमण से रजनीचर यानी राक्षस रूपी बुरी शक्तियां मैदान छोड़ करके भाग गई थी। व्यवहारिक जीवन में भी दुखों का नाश करने वाले रुद्र के अंश महावीर हनुमान के स्मरण से राक्षस रूपी भय, परेशानी और चिंता और बुरे भावों का अंत होता ही है। इसके बाद श्री हनुमान जी को यथाशक्ति मिष्ठान का भोग लगा करके, पीली मिठाइयों का, खासतौर पर बेसन से बनी हुई मिठाइयों का भोग लगा करके आरती और अपने मंगल की कामना आपको अवश्य कर लेना चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटा सा प्रयोग है, लेकिन इसका प्रभाव बहुत दिव्य, बहुत चमत्कारी है। किसी भी तरीके की समस्या हो, चाहे वो पारिवारिक हो, आपके कार्यक्षेत्र से जुड़ी हुई हो, रुपए पैसे की समस्या हो, कर्ज से, लोन से जुड़ी हुई समस्या हो, किसी भी तरीके की समस्या के समय में इस दिव्य मंत्र का यानी रामबाण मंत्र का प्रयोग आप करके अपने कष्टों से, दुखों से मुक्ति पा सकते हैं। मंत्र एक बार जाते जाते फिर से सुन लीजिए। हनुमान अंगद रन गाजे, हाक सुनत रजनीचर भाजे। यह मंत्र आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube चैनल से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभव। नमो नारायण।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।